नमस्कार दोस्तों मैं इंशुल मैं आप सभी का अपने चैनल टेकेट डार्गेट पर स्वागत करता हूं दोस्तों आज का वीडियो पिछली वीडियो से काफी अलग होने वाला है क्योंकि आज की वीडियो में हम देखने वाले टिप्स पर कैप जमने इंटर्व्यू पर मुझे लगा कि वो जो उन्होंने रिव्यू शेयर किये वो उसकी मुझे वीडियो बनानी पड़ेगी और आप सभी के ताज शेयर करनी पड़ेगी क्योंकि वह बहुत इंपोर्टेंट मुझे टिप्स लगे जो उपेई जी ने शेयर किये हैं और दोस्तों हो सके तो मैं ल कुछ लिखना अपने जब आप अल्रेडी इंप्लॉइड हो आप मैं पहली बता दोस्तों पेई जी को एक साल हो गया है कैप जैमने में वर्क करते करते तो आसान नहीं होता कि टाइम निकालिए और किसी के साथ अपने एक्सपीरियंस शेयर किजे इन्होंने आपके साथ अ इंटर्विव एक्सपीरियंस जाल दिया है प्रुफ का डाला है धरनजे का डाला प्रिया का डाला है दोस्तों जरूर देखिए इनमें से दो CAC के स्टुडेंट्स है और प्रिया ट्रिपल ए की है दोस्तों एक बात और बता दू अगर आपको उप्स के इंपॉर्टेंट क प्रिया का है और ये वीडियो दोस्तों अल्रेडी वायरल होई चुका है 8.6 कि दोस्तों चलिए और वीडियो को स्चार्ट करते है वीडियो को स्चार्ट करने से पहले प्लीज मेने चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और वीडियो को लाइक कर दीजे तो दोस्तों चलिए पर देखते हैं उपेन जी का इंटर्वी एक्सपीरियेंस और दोस्तों एक बात और बता दू मैंने जो उपेन जी ने मेसेज किया है वो बहुत हद तक पूरा कॉपी किया है उनका कुछ भी अपनी साथ से नहीं किया है पूरा एक अपटू डेट है तो सारे मेसेजेस उनकी स के लिए उनकी साथ से कुछ स्टेप्स है तो दोस्तों चलिए और देखते हैं पहला है प्रिपेर योज सीवी इन पॉफेक्ट टैबलर फॉर्म सो इट बुड बी फासर टू रिट एंड अंडर्शेंग बादा इंटर्व्यू दोस्तों त्यान रखिए आपने से बहुत ल कुछ ऐसा ना हो कि आपका अगर एक पीच फोर साइज शीट है तो आपने आदे में सब कुछ खथम कर रहा है क्योंकि हमें दिहाम रखना होता है हमारा रिजूमें एफेक्टिव हो तेकने में भी अच्छा लग रहा हो पूरा टाबलर फॉर्म में होगा तो दोस्तों आपको नहीं आती हमें वहाँ अपने आपको बताना है कि सर मुझे यह आता है मुझे इस पर टेस्ट कर लिए और बही बताना है उपेंजी ने भी यह बताया है एंट नौट एंड नौलेज जब तक आपके पास उसकी एंड नौलेज नहीं है दोस्तों प्लीज मेंशन मत क क्योंकि इंटर्व्यवर बस देखने की उस पर रहता है कि भाई तु एक गलती कर मैं तु जबहान निकालू तो हमें एक भी गलती नहीं करनी है यह बहुत ही जादा इंपोर्टेंट है इन यूर कॉलेज जेज यू मस्ट प्रेपेर एनी प्रोजेक्ट दू मैंशन दा प्रोजेक्ट डिटेज इन यूर सीवी एंड ट्राइट एक्स्पेर प्रोजेक्ट इन दा इंटर्व्यू तो आप सभी में मागतू थर्ड यह में में घरतें प्रोजेक्ट फॉर्ट वाप में वह प्रोजेक्ट करते हैं अपने हो समझाए प्रोजेक्त को जितना हो सकाए इंटरुव्यू के सामने हैं छोगोगो होजाओंगा और मेरे को कमेंट सेक्षिन में भी बोलने वाल है सर मैंने तो किये ही निया कोई प्रोजेक्ट क्या मैं हो जाओंगो सब्सक्राइब नहीं तो अभी भी आप पर दो या तीन देने मैं बोलोंगा अगर आप पर चौबेस घंटे भी है कल भी अगर आपका इंटर्वी तो प्ल आप ओल फि red world में काम करने वाले यो तो आपको प्रोजेक्ट मिलेंगे तो इंटर्व्वियर आपसे एक्स्पेक्ट करता है अब बच्चे के पास अगर बच्चे ने पहले ही कोई प्रोजेक्ट कर रहा है उसको मानुमों में प्रोजेक्ट होता क्या है तो बहुत अच्छ अगस के बीच में हो गया था अब दोस्तों 20 दिन में मानता हूं आज है दोस्तों 9 September 8 September तो दोस्तों 20 दिन हो गया है सर्च बोल दीजेगा सर मैंने जब रेज्व में सम्मिट किया था और अब मैंने 18 दिनों के अंदर अपना एक प्रोजेक्ट कर डाला है कोई बुरी बात नहीं है प्लीज प्रोजेक्ट को करिए फोर्ट अगस चड़ी दा कंचेप्ट ऑफ उपस एंड डीबीमस दोस्तों मैं स्चार्टिंग से कहता रहा हूं उपस और डीबीमस की इंपोर्टिंस बता रहा हूं आप लोगों आप समझिए एवन मैंने एक वीडि क्योंकि बहुत अफ्कॉस होता है कोई बताएगा नहीं आपको भाई डीबीमस कर लियो सीक्वल मत कियो डीबीमस प्लस सीक्वल लेगर चलिएगा दोस्तों और अगर आपको और कोशिंस के बारे में जानना है इन दोनों के तो दोस्तों सारी इंटर्व्यू एक्स्पिरिय दोस्तों इससे अपेशिय का मतलब यह होता कहा है एक दिन इंटर्व्यू से पहले हमार पास होता पढ़ने के लिए बहुत कुछ है वह सोता है उपस होता है न्टीबीमस होता है होता है बहुत कुछ है बट हमारे कभी नोट्स अच्छे से स्ट्रक्चर नहीं होते कुछ नहीं होते तो कोशिश कीजए यह जो इन साइट के नाम दिया डव्यू टिटोरियल पॉइंट और मैं एक अपनी साइट से एडप करना जाओंगो जावा टीपॉइंट यहां दोस जाएए और इन साइट्स पर जाएए और एक दिन पहले बहुत कूल होकर पड़िये और प्रोजेक्ट का जरूर ध्यार रखियेगा दोस्तों नेक्स है दर प्रोग्रामिंग लेंग्विज वीच यह गोइन तू प्रैक्टिस बेसिक लॉजिक कोट एक्जाम्पल पेलिंड आपसे पूछ सकते हैं और आपको बेसिक चीजों तो पता ही होनी चाहिए आपको जीपी के अवारे में पता होना चाहिए और डेटा सक्टर्स की बेसिक इंप्लीमेंटेशन तो दोस्तों करी लेजएगा तो एक बात मेरी एक रिक्वेस्ट आप सभी से आपने से जिन जिसका इंटर्वी होता जाए प्लीज मेरी मेरी मेल आइडी पर मेरे को अपना इंटर्व्य एक्सपीरियस शेयर कीजे यह गई मेरी मेरी मेल आइडी techintarget at the rate of gmail.com क्योंकि बहुत लोगों ने अल्रेडी कर दिया है और मुझे अच्छा लगेगा अगर आप लोग शेयर कीजेगा और अगर आपके से कोई सेलेक्ट होता है तो प्लीज मुझे बताइएगा विकॉस आई नो मैं पिछले साथ दिन से प्लीज मुझे अच्छा लगेगा तो इतना हो सकते तो मेरे को अपना पूरा इंटर्वी एक्स्पिरियेंस मेल करिएगा दोस्तों नेक्स्ता इफ यॉर नोट अवेर अवाइर अवाट सम्टिंग यॉर्ट नो इंटर्वी एक्स्ता इंटर्वी सेरों नो रेदर देन फंबलिंग फॉर अच्छा अब दोस्तों होता कि है हमने का भाई डेटा स्रक्ष्ट पूछ लो सर आती है अब सबने सीधा पूछ डाला वाट इस ग्राफ ग्राफ में क्या क्या होता है हम भाई लगे पड़ें सोच क्यों पूछ लिजे क्यों पूछ लिजे फॉंपलिंग करने से कुछ नहीं होगा आप तो देख एक तो इंटर्वीएर के टाइम वेश कर दोगे और इंटर्वीएर पे आप अपके निऊ आपके कॉलेज के सो से प्लस पच्चे होंगे उनका इंटर्व्यू लेना आप अक जहार रखिएगा fumbling को avoid करिए अगर आप पर उपस में अभी कुछ ऐसी multiple threading पूछ लेते हैं जो बहुत लोग नहीं करते हैं सर्जे बोलिए sir I don't know about this but you can ask me other topics related to oops like वो आपसे पर inheritance, overloading, polymorphism, abstraction किसी के विवारे में दोस्तों पूछ सकते हैं दोस्तों next point that don't be nervous in speak confident in a calm manner तो बहुत cool है मैं पहली बदा चुका हूँ बहुत नर्वस तो नहीं होना है cool होकर बोलिए और वह आपकी अगर आप English पर दिहाद दीजेगा दोस्तों English हो सके अच्छी रखना मुझसे लास्ट वीडियो में एक दो कमेंट्स आथे कि सर आप हिंदी में दे सकते हैं अपना इंटर्व्यू बहुत अच्छा था सर हिंदी में दे नहीं होता है कभी-कभी आप कुछ आप मुझे हिंदी में समझा सकते हैं हिंदी जब यूज की जाती है यह नहीं होता कि उन्होंने बोला इंटर्व्यूस करने के लिगए हिंदी में इंटर्व्यूस करने लग गया हो सो ऐसा नहीं करना है क्योंकि English बहुत बड़ा रोल ने बात यह होता कि आपको एक तरीके समझते हैं कि मुझे इस बंदे को लेना है वो कभी यह नहीं सुचते कि मुझे इसको अठाग है वह अच्छे केन्डीडेत सुनते हैं तो यह हम एक कॉर्परेट वर्ल्ट में काम कर रहे हैं हम एक दूसरे से English में बात करते हैं तो अगर कोई candidate आता है वो भी English में बात करता दोस्तों मैं समझता हूं कि आपके लिए बहुत ज़्यादा है क्योंकि जब मैंने उनका कमेंट पढ़ा था मुझे खुद अच्छा लगा था कि उन्होंने इतना टाइम निकाल कर इतना बड़ा मेसेच प्रेंट किया रिकॉस आसाथ नहीं होता दोस्तों कभी आप खुद सो बहुत ही ज़्यादा डिफिकल्ट होता है प्लीज उस कमेंट को लाइक कीजेगा और कमेंट जरूर कीजेगा उनको थैंक्स बोलिएगा नेक्स साथ दोस्तों एचार राउंड इस राउंड वेर यू वियर यू विल भी आस अबाउट यॉर्सेल्व और कम्यूनिकेशन स् होती है टेक्निकल इंटर्विव में एक बार को आपकी कम्यूनिकेशन स्किल्स को इंग्नोर किया जा सकता है वो यह समझे लीजेगा कम्पनी के चार बहुत मतलब में लीड्स होते हैं उन पर बहुत जादा वो होता है बोज़की आपको हटानाय लेना क्योंकि कम्यूनिके आपको इसे प्रिपेर कीजेगा जैसे कि आपको भी पता रहे हो आप भी आहां सर बोल सकते हैं आपके एड़कोंडर्स यहां है मतलब उनके साथ इंटराक्टिव में पाथ हो सकते हैं नेक्स पॉइंट दो दोस्तों बी कमपरड़िबल इन राउंड एस राउंड इस और आपको आपको सारे रूल्स भी बता देते हैं कभी-कभी बहुत लंबा जाता है क्योंकि चाहर भी बहुत डिटेल डिसकेशन में चले जाते हैं तो दोस्तों त्यहान रखिएगा इन टिप्स को जरूर देखिएगा अब मैं आपको उनका कमेंट देखा दू पेंट जी का शुक्त की मैं ने खूल दोस्तों यह किया था इन्होंने यहां उपेंट जी का कमेंट लिए आप देख सकते हो मैंने ऑल्मुस सेम ही है क्योंकि मैं नहीं चाहता था कुछ ऐसा हो मैं अपनी साइड से एड़ अप करूं क्योंकि मुझसे जो पिछले जो शेयर कटें लूँ आप सभी के लिए तो दियान रखेगा इस मेसेज को यहां से लाइक कर दिज़ों प्यार देने के लिए दिल पर भी प्रेस कर दीजेगा दोस्तों और दोस्तों प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए बहुत-बहुत प्यार दीजिए क्योंकि आप जि जिनको नहीं चाहिए अगर आपको चाहिए कुछ और एक्स्पीरियेश मुझे बताइए मैं बात करता हूं क्योंकि मेरे कुछ दोस्ते तो डिफरेंट कॉलिजिस में जिनके एक्जाम हो चुक है वाँ इंटर्व्यू चल रहे हैं तो मैं आपको कॉंटक कर लोगा तो दोस्त तो आज के लिए टाई में जल्दी मिलता हूं अपनी नई वीडियो में अपने नई टेक अप्डेट के साथ जब तक के लिए दोस्तो धन्यवाद